नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका पांचवे HTML टुटोरल में हिंदी में मेरा नाम है गौरव और इस टुटोरल में मैं आपको किसी भी वेब पेज में बुलेट्स इंसर्ट करना सिखाऊंगा और उसके लिए कोडिंग सिखाऊंगा तो आई शुरुबात करते हैं सबसे पहले मैंने एक बेसिक कोडिंग त्यार कर रखी HTML की और अब मैं बॉडी एलिमेंट के अंदर जो है कोडिंग करने जा रहा हूं बुलेट्स इंसर्ट करने के लिए तो सबसे पहले मैं दो पॉइंट्स लिग देता हूं कोई भी नॉमल से और पॉइंट लगाता हूं और इदर ब्रेक टाइग इस्तिमान दरूंग एक एम्टी एलेमेंट है उसके बाद मैं लिख देता हूं बहुत ही बेसिक से पॉइंट लिखे हैं मैंने समय बचाने के लिए और अब मुझे इस sky is blue in color यानि कि sky के पहले एक बुलिट चाहिए और sun is yellow in color के पहले एक बुलिट चाहिए तो सबसे पहले तो इन दोनों पॉइंट्स को मैं ul tag के अंदर enclose करूँगा ul tag के अंदर कुछ इस तरह enclose करूँगा अब मुझे जहां पर बुलिट चाहिए वहां पर मुझे एक empty element लगाना पड़ेगा जिसे हम कहते है li जैसे कि मुझे sky के आगे एक बुलिट चाहिए तो मैं वहां पर एक empty element लगाँगा li और मुझे sun के आगे भी एक बुलिट चाहिए तो मैं वहां पर भी एक empty element लगाँगा li यहां पर मैं लगा चुका हूँ दोनों elements यानि कि जो जो इपर दुबारा समझा दू जिस point को आपको बुलिट के अंदर insert करना है उन सबको पहले ul tag के दर enclose करिए और फिर हर एक point के आगे जहां पर आपको बुलिट चाहिए वहां पर एक empty element लगाएंगे li तो आईए इसे save करते हैं और देखाता हूँ मैं आपको कुछ क्या होता है इससे मैं लिख देता हूँ इंडेक्स नाम देता हूँ और html और फिर इससे मैं all files सेब करके save लिख कर दूँगा और जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी file create हो चुकी है अब मैं split आउट करूँगा तो आप देखेंगे कि मेरे पास bullets आ चुके हैं और bullets होते इसलिए हैं ताकि points को आई-catching बना सकें और यहां पर हमारे जो points है वो काफी आई-catching हो चुके हैं तो यह था मेरा पांचवा tutorial html पे जिसमें हमने सीखा कि किसी भी web page में हम bullets कैसे insert कर सकते हैं उसके लिए coding क्या है आपको अगर यह वीडियो पसंदा है आप इसे like कर सकते हैं आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते ह और इस वीडियो को देखने के लिए धन्देवार